राहूल गांदी के पार्लीमेंट में वापसी के बाद फिर एक बार विवास शुरू हो गया है राहूल गांदी पर इसमित इरानी को फिलाइंग किस करने का आरोब लगाया गया है राहूल गांदी पार्लीमेंट में मोदी के खिलाफ जोरदार बयान देते हुए कहा मोदी सरकार मनीपूर और हर्याना में हो रहा है दंगों पर खामुश तमाशाई बनी बैटी है मनीपूर में महिलाओं को नंगा घुमाया गया और हज़ारों लोग अपनी जान गवा बैटे है राहुल गांदी और दिगर कई लीडर्स मनीपूर को विजिट किये पर मोदी प्राइम मिनिस्टर होने के बावजुद आज तक मनीपूर को विजिट नहीं किये है राहुल गांदी ने मोधी को रावन से कंपेर कर कहा रावन को राम ने नहीं खुद रावन के अंकार ने मारा था प्राइम मिनिस्टर मोधी, अमिश्या और अडानी के इशारों पर काम करते हैं राहूल गांधी के इस बयान पर मनीपूर और हरियाना इशू को फिर से डाइवर्ड करने इसमिती रानी ने राहूल गांधी पर फ्लाइंग किस का इलजाम लगा कर विवात खड़ा कर दिया है दरासल राहूल गांधी के भाशन के दोरान BGP के तमाम MP खड़े होकर तमाशा कर रहे थे इसके बावजूद राहूल गांधी ने जमकर मोदी सरकार के खिलाफ भाशन दिया है भाशन के खतम होते ही इसमिती राने ने राउल गांदी पर flying kiss देने का इल्जाम लगाया है वाइरल हो रहे वीडियो में साफ नजर आ रहा है राउल गांदी ने लोकसभा speaker की तरव मो कर flying kiss दी है और इसमिती राने दूसरी तरव बैटी हुई है कॉंग्रेज और दिगर तमाम opposition parties के leaders का कहना है इसमिती राने जानबुच कर जूटा प्रुपगंडा कर रही है मनिपूर और हर्याना इशु को डाइवाट करने की साजिश है जिसमें गोधी मीडिया बीजीपी का साथ दे रही है आइए देखते हैं इस वीवाद पर बीजेपी और दिगर opposition leaders का क्या कहना है एक बात पर मैं आपत्ती अभी दर्ज करते हूँ है कि जिनको आज मुझसे पहले वक्तव्य देने का अधिकार दिया गया उन्होंने जाते जाते एक अभद्र यहां पर लकशनके दर्शन दिये it is only a misogynistic man who can give a flying kiss to a parliament with seats female members of parliament aasi gharima vaheem आचरन को इस देश के सदन में कभी नहीं देखा गया यह उस खांदान के लक्षण है याद सदन में देश को पता चले पहली बार यह इसे वो रही है एट मेंबर पार्लिमेंट का अंदर किसी महिला के सामने प्लेंट किस दे रहे है यह क्या बिहेवियर यह है क्या नेता है वो इसलिए हम आज स्पीकर को कंप्लेंट दिया है सीसी कैमरे से इसका फूटेज लेना एंड नंबर का ऊपर कार्यवाहि करना ऐसे हमां मांग रखे हैं हम सभी महिला यंपिस ऐसे मांग रखें यह समझ में नहीं आता है कि जब वो बोल रहे थे सारे मंत्री गंड खड़े हुए थे मंत्री बीच में दखल अंदाजी दे रहे थे आपको आपसे उन्होंने एक प्यार भरा जेस्टर दिया है उसे आपको दिक्कत क्या है इतनी नफरत की आदत बन गई है कि महबबत का कोई भी जेस्टर प्यार का कोई भी जेस्टर अफेक्शन का कोई भी जेस्टर आपको समझ में आता है यह वो रहुल गांदी जिनको आपने as a MP बेदखल किया, यह वो रहुल गांदी है जिनके घर से आपने बेदखल किया, वो अपने सारे केसे जीत कराये हैं, फिर भी आपसे नफरत से नहीं बात करें हैं, जितना जहर आप गुलते हैं, उसमें आपको दिक्कत हो गई है, तो प्रोब्लम आपकी है, बाकी किसी की नहीं है